क्वेश्चन मेरा एक ही रहेगा अभी तुमसे, तो तुम मुझे बताओगे कि अभी यहाँ पे हमारी अर्थ पे हमारा सन, ठीक है, विबग्योर का कॉम्बिनेशन होता है हमारा सन। अब इससे ये सेवन कलर्स डिस्पर्स हो रहे हैं। मतलब एक और इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन ये कहता है, देखो अगर अर्थ पे, ये आपके सेकंड थर्ड क्वेश्चन का एक, बिल्कुल गुस्सा मत दिलाना मेरे को, गुस्सा आ जाएगा, ठीक है, ये होता है बिल्कुल रेड पॉइंट पे, ठीक है, होराइजन के टाइम पे, होराइजन के time. Hello students, welcome to Ariser Talent, my name is Vishal Singh Chauhan, your physics faculty. कैसे हो आप सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे हों। अब हम आ गए हैं बिल्कुल एंड पे हमारे इस चैप्टर पे, जिसका नाम है the human eye and the colourful world. आपको मैंने लास्ट लेक्चर में, इससे जस्ट प्रीवियस लेक्चर में काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ कंसिडरेशन समझाया था, जो था स्कैटरिंग ऑफ लाइट, जहाँ पे मैंने टिंडल इफेक्ट के बारे में बात करी थी, नीला आसमान आपको दिखाया था। अब यहाँ पे भी हम नीले आसमान की बात करने ही वाले हैं, लेकिन नीले आसमान की अगर मैं बात करूँ तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्यों? क्योंकि ब्लू लाइट का कंसिडरेशन करना अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट phenomena है। और सबसे मेजर क्वेश्चन मेरा एक ही रहेगा अभी तुमसे, तो तुम मुझे बताओगे कि अभी यहाँ पे हमारी अर्थ पे, वैसे तो मैं लेक्चर के बीच में आपको आंसर दे दूंगा, लेकिन फिर भी मैं अभी आपसे पूछ लेता हूँ कि हमारी अर्थ में आपको आसमान पूरा नीला दिखता है, फिर जैसे ही स्पेस शटल्स अर्थ के एटमॉस्फेयर से ऊपर निकल जाते हैं, ये हमारा एटमॉस्फेयर, मान लो ये एटमॉस्फेरिक लेवल है, स्पेस शटल आया सू करके निकल गया। अब जैसे ही एटमॉस्फेयर के इस ऊपरी लेवल पे, ऊपरी सरफेस पे पहुंचेगा या अपर सरफेस पे पहुंचेगा, एटमॉस्फेयर के जस्ट अप, ठीक है, इसको पूरा स्पेस ब्लैक दिखाई देगा, डार्क दिखाई देगा, स्टार्स विजिबल होने लग जाएंगे, दिन के टाइम पे तारे दिख जाएंगे। वो कहते हैं ना दिन में तारे दिखना, वो सच में हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा? दिन में तारे दिखने लग जाएंगे, दिन में इसको ऊपर पूरा ब्लैकिश ब्लैकिश, मतलब जैसे ही स्पेस में पहुंचेगा वहां पे इसको सब कुछ कैसा दिखाई देने लगेगा, ब्लैकिश दिखाई देने लगेगा। अब ब्लैक दिखाई दे रहा है तो इसको अर्थ पे सब कुछ ब्लू क्यों दिखाई दे रहा था? जब तक ये अर्थ पे था इसको सब कुछ ब्लू क्यों दिखाई दे रहा था, और अर्थ के ऊपर जाते इसको सब कुछ ब्लैक क्यों दिखाई दे रहा था? और अगर ये अर्थ के ऊपर जाकर अर्थ पे देखे तो क्या इसको अर्थ पे वो नीला एटमॉस्फेयर दिखेगा या नहीं दिखेगा, ये आप मुझे बताओगे। मैं तो बताऊंगा ही लेक्चर के बीच में, लेक्चर के बीच में इसका आंसर मिलेगा, इसलिए आपको मेरे साथ लेक्चर के एंड तक बनना पड़ेगा। बीच में क्या मतलब एंड में ये वो ऐसा समझ लो, ठीक है। तो आपको तो मुझे साथ बनना पड़ेगा। और सोचो अभी कि ऐसा क्यों होता है, मतलब तीन क्वेश्चन आए। पहला, अर्थ के अंदर ही अंदर सब कुछ ब्लू क्यों दिखा? सेकंड, अर्थ के ऊपर जाते हैं, ठीक है, सब कुछ ब्लैक दिख रहा है, तो क्या ऊपर से नीचे ब्लू दिख रहा है? अर्थ पे तो ब्लू दिख ही रहा होगा ना कि अर्थ की पूरी लेयर ब्लू ब्लू दिख रही होगी, ऐसा तो होगा ही होगा, क्योंकि अर्थ के अंदर तो ब्लूइश दिख रहा है, अर्थ के बाहर से भी ब्लूइश दिख सकता है, या अर्थ के बाहर से अंदर ब्लैक दिख रहा है, ये आप मुझे बताओगे, ठीक है। तो विद that note अब हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा ये लेक्चर, काफी इंपॉर्टेंट। वैसे विद that note सुनते तुम्हारे कान बजे होंगे, अरे सर लेक्चर खत्म हो गया क्या? <laughs> नहीं नहीं, विद that note मतलब अब हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर जो रहने वाला है हमारे प्रीवियस टॉपिक से कनेक्टेड, ठीक है, प्रीवियस टॉपिक या प्रीवियस लेक्चर से कनेक्टेड, जिसमें सबसे पहले मैं बात करूंगा, वो मैं बात करूंगा why the sky is blue.
आपको पता है sky के बारे में मैंने लास्ट लेक्चर में भी बताया था आपको, sky क्यों ब्लू होता है, इसके पीछे का मेजर रीजन ये रहा आपके सामने। स्कैटरिंग सबसे इंपॉर्टेंट phenomena है, याद रखना। sky ब्लू होने के पीछे का मेजर रीजन तो यही है, स्कैटरिंग। क्या है? स्कैटरिंग। ये तो आपको पता चल गया कि स्कैटरिंग ही वो मेजर कंसिडरेशन है जिसकी वजह से क्या हो रहा है, हमें sky ब्लू विजिबल हो रहा है। हो रहा है कि नहीं हो रहा? ठीक है, हमारा sky हमें क्यों ब्लू विजिबल हो रहा है? इस स्कैटरिंग की वजह से विजिबल हो रहा है। ठीक है, अब मैं अगर स्कैटरिंग में थोड़ा सा आगे आपसे बात करता हूँ तो मैं थोड़ा सा डिटेल में इस sky के ब्लू होने के पीछे का मेन रीजन समझाऊंगा आपको। ठीक है, जिसमें सबसे पहले चलो पहले एक काम करो, मेरे साथ चल के ना एक बार blue sky देख के आओ कि blue sky एक्चुअली में ब्लू दिख रहा है और क्लाउड्स वाइट दिख रहे हैं, ब्लैक दिख रहे हैं। मैं, मैंने मतलब अगर, अगर आप हमारे शॉर्ट्स में देखोगे ना आपको पता चल जाएगा, मैंने क्लाउड्स के ब्लैक और ब्लू होने के पीछे का भी रीज़न बता रखा है, ओ सॉरी ब्लैक और वाइट होने के पीछे का, तो वो आपको शॉर्ट्स में मिल जाएगा, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन यहाँ पे अभी मैं बात करने वाला हूँ blue sky की, तो चलो पहले blue sky को देख के वहाँ पे समझ के आते हैं कि वहाँ पे मेजर कंसिडरेशन क्या हुई, और वहाँ से फिर वापस यहाँ पे आएंगे ताकि मैं इस पॉइंट ऑफ कंसिडरेशन ये इस डायग्राम के थ्रू में भी आपको समझा सकूँ। लेकिन डायग्राम से पहले ही वहाँ पे बेसिक समझाते हैं, तो बेसिक समझने के लिए चलो आओ। चलो देखा है कि sky कैसे ब्लू दिख रहा था, क्या मेजर कंसिडरेशंस थी। अब मैंने आपको वहां पे तो सब कुछ बता दिया कि sky के ब्लू होने के पीछे बेसिक कॉन्सेप्ट क्या लगा, वही कॉन्सेप्ट को यहाँ पे एक बार समझा देता हूँ। देखो आपको पता है sunlight जो होता है वो मिक्सचर होता है किसका, सेवन कलर्स का। विबग्योर याद है, विबग्योर का कॉम्बिनेशन होता है हमारा सन, ठीक है, विबग्योर का कॉम्बिनेशन होता है हमारा सन। अब इससे ये सेवन कलर्स डिस्पर्स हो रहे हैं, मतलब निकल रहे हैं, लेकिन किस फॉर्म में, वाइट लाइट की फॉर्म में। आपको पता है हमारे एटमॉस्फेयर में बहुत ही ज़्यादा क्या है, मॉइस्चर है, वाटर वेपर्स होंगे, डस्ट पार्टिकल्स होंगे, कुछ भी हो सकता है। मतलब जब sunlight हमारे earth एटमॉस्फेयर में एंटर कर रही है तो एंटर होते टाइम पे, मतलब इस तरह से एंटर हो रही है, ये आके ऐसे डैप कर रही है, डैप, ठीक है, डैप करते हुए आ रही है, डैप करते हुए जैसे ही आ रही है वो आते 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 स्कैटर हो रही है थ्रू आवर एटमॉस्फेयर. हमारे एटमॉस्फेयर से धीरे धीरे क्या हो रही है, वो लाइट स्कैटर हो रही है। हो रही है कि नहीं हो रही? बिल्कुल हो रही है। वो लाइट आते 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 इस पॉइंट पे, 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 सारे पॉइंट्स पे आते आते कहीं ना कहीं वो हमारे एटमॉस्फेयर पे, किस पे, हमारे एटमॉस्फेयर पे स्कैटर हो रही है। क्या हो रही है, हमारे एटमॉस्फेयर में स्कैटर हो रही है। अब आपको पता है कि ब्लू लाइट, जो ब्लू लाइट है वो बहुत ही कम ज़्यादा स्कैटर, यानी स्कैटर का बेसिक वर्ड का मीनिंग क्या है, फैलना। ब्लू लाइट सबसे कम फैल रही है, इसका मतलब वो एक ही पॉइंट पे फिक्स रहेगी। लेकिन वॉयलेट, इंडिगो, ग्रीन, हाँ ग्रीन, येलो, ऑरेंज, रेड, ये सारी स्कैटर हो जाती है, मतलब फैल के भग जाती है, इनकी स्कैटरिंग सबसे ज़्यादा है। तो सारी की सारी स्कैटर होगी तो बचा कौन सा, सिर्फ हमारा ब्लू लाइट। कौन सा, ब्लू लाइट। और ब्लू लाइट सबसे कम स्कैटर होने की वजह से हर एक पॉइंट से।
इधर से भी मान लो, ऐसे भी मान लो, ऐसे भी मान लो, ऐसे भी मान लो, हर एक पॉइंट से सिर्फ कौन सी लाइट आपको विजिबल होगी, वो रहेगी ब्लू लाइट, जिसकी वजह से जो हमारा sky है वो हमें कैसा दिखेगा, ब्लू। अगर इसकी जगह पे रेड होता, रेड लाइट सबसे कम स्कैटर होती तो sky हमें कैसा दिखाई दे रहा होता, रेड दिखाई दे रहा होता। ये बात आपको समझ में आई, बहुत बढ़िया। चलो यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया, यहाँ तक तो किसी को भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इसका झाड़ू एक बार में मारते हैं, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया। अब ब्लू कलर जो है वो स्कैटरिंग, मतलब स्कैटरिंग सबसे ज़्यादा कम होती है वाइट लाइट जो sunlight में से आ रही है उसके कंपेरिजन, मतलब उसमें सेवन कलर्स होते हैं, ये आते हैं earth एटमॉस्फेयर में घुसते हैं, घुसने के बाद में क्या होता है, जो हमारे एयर मॉलिक्यूल्स है एटमॉस्फेयर में, एयर मॉलिक्यूल से लाइट स्कैटर होती है, लेकिन ब्लू लाइट जो है सबसे कम स्कैटर होती है। फिर अगर मैं बात करता हूँ बाकी सारी जो वेवलेंथ्स है, ये सारी वेवलेंथ्स एज कंपेरेटिवली वॉयलेट हुआ, रेड हुआ, ये कम ज़्यादा में वेरिएट करती है, लेकिन ये सब स्कैटर ब्लू लाइट जो होती है ये एयर से इतनी ज़्यादा स्कैटर्ड नहीं होती, इसी वजह से सिर्फ हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर, मेरा ये वर्ड अगर सुन लिया ना तो तुम्हें तुम्हारे क्वेश्चन का जवाब मिल जाएगा, सिर्फ हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर ब्लू लाइट स्कैटर सबसे कम होती है, बट हमारे एटमॉस्फेयर के बाहर ब्लू लाइट सबसे ज़्यादा स्कैटर होती है। तुम्हारा आंसर तुम्हारे सामने, समझ में आया? सिर्फ हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर ब्लू लाइट सबसे कम स्कैटर होती है और हमारे एटमॉस्फेयर के बाहर ब्लू लाइट सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा नहीं बोलो बट अब अच्छा खासा स्कैटर हो जाती है। बात समझ में आई? इसी मेन रीज़न की वजह से, देखो इसी मेन पर्टिकुलर रीज़न की वजह से जो स्कैटर्ड ब्लू लाइट होती है ये हमारी आंखों में आ पाती है और इसकी वजह से हमें sky कैसा दिखाई देता है, ब्लू दिखाई देता है। जैसा कि अभी आपने मेरे साथ छत पे जाके देखा कि ब्लू दिखाई देने के पीछे मेजर रीज़न क्या था। बात समझ में आई? बहुत बढ़िया, चलो शाबाश, इतना तो आप समझ गए होगे, यहाँ तक तो किसी को भी कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक है। अब सुनना, एक और इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन ये कहता है, देखो अगर earth पे, ये आपके सेकंड थर्ड क्वेश्चन का एक आंसर दे देगा, अगर earth पे कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं होगा, अगर earth पे कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं होगा, there would be no scattering of sunlight, there would be no scattering of sunlight. Obvious सी बात है, earth में अगर एटमॉस्फेयर ही नहीं होगा तो स्कैटरिंग होगी नहीं, इस वजह से हमें हमारा earth भी कैसा दिखाई देगा, डार्क और ब्लैक। मतलब अगर दूसरे प्लैनेट्स पे जाते हो, देखो म-, आप मून पे चल जाओ, मून का कोई एटमॉस्फेयर नहीं है, मून से आपको हमेशा चौबीस के चौबीस घंटे जो आपका स्पेस है वो कैसा दिखाई देता है, ब्लैक, वहाँ पे स्टार्स विजिबल होते हैं। बाकी सारे प्लैनेट्स पे भी यही चल रहा है, पर हो सकता है कोई ऐसा प्लैनेट हो जिसका खुद का एटमॉस्फेयर हो, होगा तो शायद वहाँ पे भी ब्लू, या हो सकता है वहाँ पे कोई दूसरी वेवलेंथ काम कर रही हो। अभी मैं गया नहीं, जाऊँगा तो बता दूंगा, ठीक है, जाऊँगा तो बता दूंगा, <laughs> है ना, ठीक है। आउटर स्पेस में आपको पता है एटमॉस्फेयर नहीं होता, जिसकी वजह से लाइट, sunlight पूरी तरह से स्कैटर हो जाती है, इसलिए एटमॉस्फेयर भी कैसा दिखता है, आउटर स्पेस कैसा दिखता है आपको, डार्क और ब्लैक ही दिखाई देता है, ठीक है। रेड कलर को डेंजर सिग्नल्स के लिए यूज किया जाता है, मैंने आपको पहले ही बता दिया। रेड लाइट की वेवलेंथ काफ़ी ज़्यादा कम होती है, सबसे कम स्कैटर होता है फॉग या स्मोक पार्टिकल्स में, इसलिए आपको कहीं भी दूर तक भी दिखाई दे सकता है और ये स्कैटर नहीं होता, एक ही पॉइंट पे फिक्स रहता है, तभी इसको डेंजर सिग्नल्स में यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आई। अब एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ जो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे, ठीक है।
क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन का क्वेश्चन ये आता है, मुझे एक बात बताओ कि दिन के टाइम पे हमें हमारा एटमॉस्फेयर कैसा दिखाई दिया, दिन के टाइम पे हमें हमारा sky कैसा दिखाई दिया? ब्लू दे दिया। या आपको sky ब्लू दिखाई दे रहा है? बिल्कुल, दिन के टाइम पे sky ब्लू दिखाई दे दिया। अब मैं पूछ रहा हूँ कि रात के टाइम पे फिर sky का ब्लैक दिखना क्यों हो रहा है? एटमॉस्फेयर तो वही है, आंसर पीछे लिखा हुआ है, इसी में आपको आंसर भी दिख रहा है, लेकिन मैं बस ये पूछना चाह रहा हूँ, पहले मिटा देता हूँ, नहीं तो आंसर भी देख लोगे, ठीक है। इसमें ही आपको आंसर भी लिखा हुआ है। दिन के टाइम पे लाइट स्कैटर होके आपको ब्लू दिखाई दे दी, रात में एटमॉस्फेयर वही है, एटमॉस्फेयर वही है, तो लाइट भी आ रही है, फिर स्कैटरिंग क्यों नहीं हुई? रात के टाइम पे ब्लैक क्यों दिखाई दिया? रात के टाइम पे तो दोनों बराबर होते हैं। इसके पीछे का मेजर कॉन्सेप्ट क्या है ये मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में, मैं देखूंगा और पर्सनली उसका जवाब भी दूंगा, जिसका सही होगा उसका और जिसका गलत होगा, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, अब इसके साथ आपको ये टॉपिक तो समझ आ गया, ठीक। अब हम समझेंगे कि हमारा जो sky है वो एक्चुअली में रेड क्यों दिखाई देता है, रेड या ऑरेंज जो होता है सन Sunrise और sunset के टाइम पे थोड़ा सा रेड या ऑरेंज क्यों दिखाई देता है, ठीक है। हल्का सा रेडिश ऑरेंज टाइप का दिखाई देता है, उसके पीछे का मेजर रीजन क्या है वो समझना होगा, ठीक है। अभी ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आता है इन टर्म्स ऑफ आपके कंपटीशन एग्जाम्स में, ये पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है आपके competition exam point of view से, ठीक है। अब इसके पीछे का मेजर रीजन क्या है ये समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट है और पूरा ध्यान यहीं पे लगाए रखना, ठीक है। सुनना, Sunrise और sunset के टाइम पे सन और सराउंडिंग रेड दिखाई देते हैं क्योंकि most of the blue colour present in the sunlight is scattered away from our line of sight, leaving behind mainly the red colour in direct sunlight beam that reaches our light. अब जब Sunrise का टाइम हो रहा होता है, मतलब ये मान लो ये Sunrise है, ये मान लो ये sunset है, Sunrise का टाइम हो रहा होता है या फिर sunset का टाइम हो रहा होता है, ठीक है, Sunrise का टाइम या sunset, ऐसे करना चाहिए मेरे को, ऐसे डांस, ठीक है, टिंगा पुंगा नंगा पुंगा वैसा वाला, ठीक है। Sunrise का टाइम हो रहा है या sunset का टाइम हो रहा है, दोनों पॉइंट ऑफ टाइम में आपको एक चीज़ पता है कि दोनों पॉइंट ऑफ टाइम पे ब्लू लाइट की स्कैटरिंग, ये इंपॉर्टेंट ध्यान रखना कि जब Sunrise हो रहा है तब और जो sunset हो रहा है तब ब्लू लाइट की स्कैटरिंग काफ़ी ज़्यादा होगी, काफ़ी ज़्यादा होगी। क्यों? क्योंकि सन पूरी तरह से सारे atmospheric particles को नहीं ट्रैक कर पाता, सन हर atmospheric particles को लाइट स्कैटर नहीं कर पाता, क्योंकि जस्ट अभी या तो राइज हो रहा है या अभी मतलब Sunrise हो रहा है या sunset हो रहा है, या तो राइज वाली कंडीशन है या सेट वाली कंडीशन है, दोनों वाली कंडीशन में ब्लू लाइट काफ़ी ज़्यादा स्कैटर हो जाएगी, तो फिर वो पकड़ता है सबसे कम वेवलेंथ वाले को जो होता है रेड। इसलिए हमें हमारा sky कैसा दिखाई देने लगता है, रेड या ऑरेंजिश दिखाई देने लगता है, ठीक है। अब क्या होता है, Sunrise और sunset के टाइम पे सन जब होराइजन के पास में होता है, sunlight को ट्रेवल करना पड़ता है अपनी सबसे ज़्यादा डिस्टेंस एटमॉस्फेयर में, ठीक है।
During this journey, the shorter wavelength blue light is scattered out of line of our line of sight, resulting in the dominance of longer wavelength red light in the direct sunlight beam. मतलब अब क्या हुआ, जब वो जस्ट उग रहा है या फिर आ रहा है तो आते टाइम पे, राइज के टाइम पे अभी उसकी sunlight तक का हम तक पहुंच पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन जैसे ही वो थोड़ा ऊपर आता है तो वो sunlight प्रॉपरली हम तक पहुंच जाती है। जब वो नहीं पहुंच पाता तो ब्लू लाइट को सबसे ज़्यादा स्कैटर कर देता है, लेकिन जैसे ही वो पहुंच जाता है एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, वो सबसे ज़्यादा लाइट की क्या करता है, स्कैटरिंग कर देता है, ठीक है। जब वो अच्छी खासी पोजीशन पे पहुंच जाता है तब वो लाइट की अच्छी खासी स्कैटरिंग भी कर देता है, जिसकी वजह से ब्लू लाइट सबसे कम स्कैटर्ड होती है, तब हमें दिखाई देती है। बट नीचे की तरफ में वेवलेंथ ज़्यादा ज़रूरी होती है और वेवलेंथ के टाइम पे ही वो लॉन्गर वेवलेंथ वाली चीज़ को पकड़ता है जो रहती है रेड लाइट की, जिसकी वजह से आपको और मुझे सन कैसा दिखाई देता है, रेड दिखाई देता है at the time of sunrise and at the time of sunset, ठीक है। ये बात समझ में आई, बहुत बढ़िया। चलो अब देखना, Sunrise के टाइम पे सन कहाँ पे होता है, बिल्कुल होराइजन के पास में। अभी इसको रेड ले लेते हैं, ये होता है बिल्कुल, गुस्सा मत दिलाना मेरे को, गुस्सा आ जाएगा, ठीक है। ये होता है बिल्कुल रेड पॉइंट पे, ठीक है, होराइजन के टाइम पे। होराइजन के टाइम से डायरेक्ट ऊपर जाता है, ऊपर जाते जाते ये देखो ध्यान से, यहाँ पे कुछ यहाँ पे सन हमारे टॉप पे रहता है, वापस ही आता है, वापस आता है, फिर कहाँ जाता है, हमारे होराइजन के पास में। अभी समझना, यहाँ से ब्लू लाइट सबसे ज़्यादा क्या होती है, स्कैटर हो जाती है। इस पर्टिकुलर पॉइंट से ब्लू लाइट सबसे ज़्यादा स्कैटर हो जाती है। सिमिलरली इस पर्टिकुलर पॉइंट से भी ब्लू लाइट सबसे ज़्यादा स्कैटर हो जाती है। सिर्फ रेड लाइट हम तक पहुंचती है, जिसकी वजह से सन हमें कैसे दिखाई देता है, रेड दिखाई देता है। मतलब जब वो होराइजन के पास में, मैं बात कर रहा हूँ स्ट्रेट कंडीशन की, सिर्फ इस कंडीशन की, अगर वो यहाँ पे भी आने लग गया ना तब भी ये रेड लाइट खत्म हो जाएगी। हम मैं बात कर रहा हूँ इतने की, इतने से इतना, इतना ही मान लो, ऐसा नहीं यहाँ पे और फिर तुम्हें वो रेड, वो ब्लू ब्लू रेड रेड दिखाई देगा, नहीं, बिल्कुल डीप डाउन नीचे पहुंच जाता है या फिर नीचे जाने ही वाला होता है, जा रहा होता है, ठीक है। तब ये कंडीशन आती है यहाँ पे और यहाँ पे, जिसमें यहाँ पे भी डिस्टेंस सबसे ज़्यादा रहती है और यहाँ पे भी डिस्टेंस सबसे ज़्यादा रहती है। इसी वजह से sun at the time of sunrise and at the time of sunset हमें कैसा दिखाई देता है, रेड दिखाई देता है, but not at the time of noon, क्योंकि नून के टाइम पे सन कैसा होता है, हमारे ओवरहेड होता है, और ओवरहेड की कंडीशन में आपको पता है ब्लू लाइट सबसे कम स्कैटर होती है, जिसकी वजह से सन हमें कैसा दिखाई देता है, ब्लू दिखाई देता है, ठीक है। अब अगर मैं बात करता हूँ स्कैटरिंग ऑफ लाइट सन को, येलो आ जाओ, ठीक है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट जो होती है, हाँ, सन को, अ, रेड दिखाती है, रेड के नाम पे ही रेड हो गया मेरे हिसाब से, रेड दिखाती है Sunrise और sunset के टाइम पे। इतना तो आपको समझ में आ गया किसकी वजह से हो रहा है ये, स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से ही हो रहा है। When the sun is overhead the light coming from the sun has to travel a shorter distance. अब सन जब हमारे ऊपर होता है तो उसकी डिस्टेंस कम होती है, लाइट कम ट्रेवल करेगी, तो कम के टाइम पे वो ब्लू लाइट को सबसे कम स्कैटर करेगी, जिसकी वजह से ब्लू लाइट दिखाई देगी। लेकिन होराइजन पे रहता है तो उसको काफ़ी टाइम लगता है हम तक पहुंचने में। इसी वजह से यही मेन वो रीज़न है जिसकी वजह से हमें sunset और Sunrise के टाइम पे sunlight कैसी दिखाई देती है, रेड दिखाई देती है, रेड या लिटिल बिट ऑफ ऑरेंजिश आपको दिखाई देगी, ठीक है।
Only a little of the blue uh, blue color is scattered and most of the blue light remains in the sunlight. As a result, the sunlight reaching us from the overhead of the sun appears white because it contains all its component color in the right proportion. जब वो ओवरहेड रहेगा, ओवरहेड की कंडीशन में लाइट बिल्कुल शॉर्टर अमाउंट ऑफ डिस्टेंस तक पहुंचेगी, तो शॉर्टर डिस्टेंस पे ब्लू लाइट सबसे कम स्कैटर होगी, रेड लाइट सबसे ज़्यादा स्कैटर होगी, जिसकी वजह से हम देख पाएंगे ईजिली, हम विजिबल हो पाएंगे, हम विजिबल कर पाएंगे सन, Sunrise और sunset का कॉन्सेप्ट। ये बात आपको समझ में आ गई? यहाँ तक किसी को भी कोई दिक्कत आई? I don't think किसी को भी कोई दिक्कत आई होगी। और ये वो सुंदर नज़ारे हैं जो आपको दिखाई देते हैं, ये Sunrise के टाइम, Sunrise का टाइम है। सुबह सुबह जब सूरज उगता है तब भी ऐसा ऑरेंजेस दिखता है, और शाम के टाइम पे वो जब सेट होता है तब इस तरह से दिखता है। ज़्यादा बेटर कौन सा लग रहा है देख के बताना जरा, देखो ये वाला या ये वाला, कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूर, मैं इंतज़ार करूंगा आपका। और मुझे इसके पीछे जो मैंने तुमसे मेजर क्वेश्चन आज पूछा है, ऊपर जाने वाला, मतलब ऊपर जाने, ऊपर नहीं जाना, ऊपर जाके बस ये बताना मुझे कि एटमॉस्फेयर में बाहर निकलते टाइम पे हमारी earth पे ब्लू क्यों नहीं दिखता, मेन रीज़न क्या है। वो क्वेश्चन वैसे तो आपको समझ आ ही गया होगा, लेकिन मुझे पिन ज़रूर करना कॉमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो with that note, good bye, take care, see ya. मैं मिलूंगा आपसे बहुत जल्दी नए वीडियो में, नए लेक्चर में, नए कॉन्सेप्ट, नए एक्सपेरिमेंट्स के साथ में, जैसे कि आज हमने आपको कुछ नया दिखाया। I hope सबको आपको अच्छा लगा हो और चीज़ें समझ में आई हो। कोई भी दिक्कत हो let me know in the comment section. मिलता हूँ आपसे बहुत जल्दी नए वीडियो में, नए लेक्चर, नए कॉन्सेप्ट के साथ। Till then take care, good bye.